तो भाई क्या है कि इस चैप्टर की शुरुआत आज हम नहीं कर रहे हैं, आज हमारे एक फेवरेट स्टूडेंट है गजोधर भाई। गजोधर हमारे बड़े फेवरेट स्टूडेंट है और गजोधर जो है वो आज ढेर सारे क्वेश्चन, इनका क्या है, इनका एक ही काम है, ये हाथ में जो क्वेश्चन की गन लिए घूमते हैं। आज आपको क्वेश्चन पूछने की जरूरत नहीं, आज आपके बिहाफ पे गजोधर भाई क्वेश्चन पूछने जा रहे हैं। मेरे फेवरेट स्टूडेंट हैं, ठीक है, इनके बाल भी खड़े रहते हैं और दिमाग हमेशा जो इनके एंटीना जो है वो हमेशा क्वेश्चन पूछने के लिए तैयार रहता है। तो गजोधर के सामने जैसे मैंने कहा कि गजोधर, आज हम major land form of the earth यानी पृथ्वी की प्रमुख स्थलाकृतियों के बारे में बात करने जा रहे हैं। यानी कि जो पृथ्वी की प्रमुख स्थलाकृति यानी लैंडफॉर्म जो है, लैंडफॉर्म यानी कि इस पृथ्वी पर फॉर्म का मतलब होता है आकार लेना। तो जब हम भूगोल को देखते हैं, ज्योग्राफी क्या है, एक दृश्य है, बड़े ध्यान से समझना, बड़ा मजा आने वाला है आपको इस कहानी में। गुरु चेले की कहानी है, आज मेरी ऐसी तैसी होने जा रही है, तो तुम आज क्वेश्चन ना पूछो, आज तुम मजे से सफर को देखो कि NCERT मजे मजे में भी पढ़ी जा सकती है। तो भैया क्या हुआ कि इन्होंने कहा कि पृथ्वी की प्रमुख स्थलाकृतियां, जैसे ही मैंने बोला, बोला सर क्या होती हैं स्थलाकृतियां, तो मैंने कहा जो लैंड है, लैंड यानी जो भूमि हमारी दृश्य है, उसमें जो फॉर्म है, फॉर्म का मतलब आकार है। तो जब हम आकार कोई लेते हैं तो हमें कई बार हमें माउंटेन्स दिखाई पड़ते हैं, पर्वत, पठार, मैदान, ये मैंने ज्योग्राफी के डेफिनेशन में आपको बताया था। तो बोला जब हम भूगोल को देखते हैं, ज्योग्राफी क्या है, एक विजुअल साइंस है, भूगोल एक दृश्य विज्ञान है। भूगोल हमारी किताबों में नहीं, भूगोल हमारे चारों तरफ है। हम उन चारों तरफ जो चीजें हैं उसको एनालाइज करके जो रिटर्न करते हैं वही हमारी ज्योग्राफी का सिलेबस है। तो जब हम कहीं घूमने जाते हैं तो हमें कहीं पहाड़ दिखाई पड़ते हैं, कहीं हमें पठार दिखाई पड़ते हैं, मैदान दिखाई पड़ती हैं, झीलें दिखाई पड़ती हैं, ठीक है, हमें नदियां दिखाई पड़ती हैं। तो हमें ये क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट लैंडफॉर्म्स दिखाई पड़ते हैं, खाई दिखाई पड़ती है हमें। तो ये जो लैंडफॉर्म्स यानी भूमि जो आकार ले रही है, हर जगह भूमि ऐसी नहीं है, पृथ्वी पूरी जैसे समतल नहीं है। पृथ्वी पर कई बार हमें क्या होता है, हमें ऊंचाइयां दिखाई पड़ती हैं, कहीं पहाड़ियां हैं, कहीं पर्वत है, कहीं पठार है, कहीं झीलें हैं, कहीं मैदान है, समतल है। तो हमें कहीं खाई दिखाई पड़ रही है, ट्रेंचेस हैं, there are lot of landforms available on the earth. तो जैसे मैंने कहा बेटा ये होती हैं लैंडफॉर्म्स, यानी कि पृथ्वी जब एक विशिष्ट, जब पृथ्वी की जो भूपर्पटी है, हमारी क्रस्ट है, जब एक डिफरेंट स्पेसिफिक फॉर्म ले लेती है, आकार ले लेती है, तो उन आकार की हम कैटेगरीज रखते हैं। जैसे पर्वतों की एक कैटेगरी, चाहे वो हमारा हिमालय हो, एंडीज हो, रॉकीज हो, दुनिया भर के पर्वत हमारे, तो वो पर्वत हो गए। ऐसे ही पठार हो गए, प्लाटी हो गया, चाहे वो आ, हमारा जो है वो तिब्बत का पठार हो, गोबी का पठार हो, या गोबी के जो है वो उसके ऊपर का हिस्सा हो, या भारत में अगर हम पठारी इलाका हो, प्लाटी हो हमारे, तो दुनिया भर में उस तरह की स्थलाकृति को हम पठार कहेंगे। प्लेन्स की बात करें, चाहे हमारा भारत का उत्तरी मैदान हो या किसी अन्य क्षेत्र के हमारे मैदान हो, तो हमें वो क्या होता है, प्लेनर एरिया दिखाई पड़ता है। तो मैंने गजोधर से कहा कि भाई पृथ्वी की जो स्थलाकृतियां हैं, जो एक मेजर डिवीजन है, वो लैंडफॉर्म्स के रूप में हमें दिखाई पड़ता है। ठीक है, चलो भाई पहला हो गया। तो गजोधर ने तुरंत जो है वो धाए से मारा, सर बनता कैसे है? आए, मुझे लगा शायद गजोधर, तो पहला मैंने बताया कि भूआकृतियां होती क्या है। तो गजोधर ने तुरंत बोला कि सर ये बताइए how they form, ये स्थलाकृतियां, ऐसा तो है नहीं कि कोई थूक लगा के चिपका के चला गया हो पर्वत को, पठार को। बोला सर कैसे बनती हैं? मैंने कहा Gajodhar, they form by the geomorphic process, ये भू आकृतिक प्रक्रियाओं से बनती है, प्रोसेस से बनती है। तो जैसे क्या होता है, रोटी बनाना होता है तो रोटी बनाने का एक प्रोसेस होता है ना, आटा पहले लिया जाता है, पानी डाला जाता है, फिर उसको गूंथा जाता है, उसमें फोर्स अप्लाई किया जाता है, गूंथा जाता है, उसके बाद आटा तैयार होता है, फिर उसको क्या होता है, उसमें जो है वो रोटियाँ गोल गोल की जाती हैं, फिर तवे पे आग पे तपाया जाता है, देन एक बढ़िया से फुल्का तैयार होता है। तो ये रोटी बनाने की प्रक्रिया है। तो प्रक्रिया का मतलब होता है जिसमें डिफरेंट डिफरेंट जो है स्टेजेस इन्वॉल्व होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट जो है स्टेजेस इन्वॉल्व होते हैं। तो जियोमॉर्फिक प्रोसेस से जो है ये सारा चीज बनता है, ये सारा खेल हमारा होता है, ठीक है। तो भू आकृतिक प्रक्रम यानी जियोमॉर्फिक प्रोसेस, तो जियो मतलब पृथ्वी, मॉर्फिक यानी जो हमें उस पर दिखाई पड़ा जिसका हम वर्णन कर सकते हैं, और प्रक्रियाओं का मतलब होता है कि डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस इन्वॉल्व होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट चरण इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। तो अब मजा जरा देखो इसमें, तो यहाँ पर जो होता है, तो ये जो सारी चीजें बनती हैं वो कैसे बनती हैं, they are called as geomorphic process. अब मुझे लगा कि रुकेगा, बोला सर ये तुमसे भी ज्यादा खतरनाक है, जो तुम क्वेश्चन पूछते हो उससे ज्यादा खतरनाक है ये गजोधर। बोला सर होता क्यों है, आपने कहा ये प्रोसेस बनता है, हम रोटी इसलिए बनाते हैं सर क्योंकि भूख लगती है। तो ये पर्वत बनाने की जो प्रक्रिया है, ये जो, आ, लैंडफॉर्म बनाने का जो प्रोसेस है वो होता ही क्यों है, ये प्रोसेस आता कहाँ से? ठीक है, हमें भूख लगती है, हमें इच्छा होती है तो हम बोलते हैं मम्मी भूख लगी, मम्मी खाना दो, तो मम्मी जो है वो प्रोसेस करके रोटी बना देती हैं। तो आखिर ये डिमांड कहाँ से आ रही? मैंने कहा अरे यार गजोधर <laughs> ठीक है, तुमने मेरी ऐसी तैसी कर रखी है, अब चलो थोड़ा सा हम बताते हैं। तो बोला कि यहाँ बात तो लॉजिक तो सही है कि भाई जब हमें भूख लगती तभी तो हम रोटी बनाते हैं, हर समय थोड़ा रोटियाँ बनाते रहते हैं। तो आखिर ये जो ज्योग्राफिकल प्रोसेस हो रहा है, ये जो भू आकृतिक प्रक्रम हो रहा है, उसके पीछे रीजंस क्या हैं? बिल्कुल सही बात है, ऐसे ही हमें पढ़ना चाहिए और ऐसे ही सही बात है, गजोधर बहुत तेज है इसीलिए मेरा फेवरेट है, ठीक है। तो मैंने कहा कि अर्थ मूवमेंट यानी पृथ्वी का संचलन। अब जैसे क्लास में जो बच्चे हैं, ठीक है, वो थोड़ा ध्यान से इस कहानी को समझे, रिलेट करें। बहुत बड़ा टॉपिक है ये और बहुत खतरनाक टॉपिक है, इसको मोस्ट बोरिंग टॉपिक कहते हैं। अभी जब ये अपनी ब्रांच फैलाना शुरू करेंगे, थोड़ी देर बाद जब तुम्हारे नोट्स देखोगे ऐसे चक्कर आने लगेगा, बाप रे बाप इसके अंदर कितना शामिल होगा। इसीलिए इतना इंटरेस्टिंग इसको किया है, इतनी कहानी तुम्हें सुना रहा हूँ और कहानी कहानी में तुम्हें मजा आ जाएगा। इसमें तुम अगर अपनी कहानी घुसेड़ोगे, ठीक है, तो वहाँ पर तुम्हें दिक्कत होगी। तभी गजोधर के साथ चलते रहो, मजा आएगा तुम्हें। अब क्वेश्चन अगला पूछा, तो मैंने कहा बेटा गजोधर इसलिए ऐसा होता है क्योंकि अर्थ मूवमेंट होता है, यानी का पृथ्वी का संचलन होता है। Earth movement is very important.
तो बोला सर ये पृथ्वी का संचलन क्यों होता है, why there are earth movement? तो मैंने बताया कि पृथ्वी का संचलन मतलब कि जो हमारी पृथ्वी है उसकी परपटी पे हमेशा कोई हलचल होती रहती है, उस पर जो है लगातार मूवमेंट होते रहते हैं। तो बोला ये मूवमेंट आते कहां से हैं, ये मूवमेंट होते कैसे हैं? तो मैंने कहा अब यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट एक कॉन्सेप्ट है, पृथ्वी के अंदर और पृथ्वी के बाहर ये ढेर सारी प्रक्रियाएं लगातार चलती रहती है, हर समय चलती रहती है। ये एनर्जी और मैटर का ट्रांसफर लगातार होता रहता है, यही भूगोल का सबसे बड़ा कोर है। तो मैंने कहा कि इसका जो सबसे बड़ा कारण है वो दो कारण है। एक, एक को बोलते हैं इंटरनल फोर्सेस और दूसरे को बोलते हैं एक्सोजेनेटिक यानी कि बहिर्जात बल। तो अंदर का मतलब होता है पृथ्वी के अंदर भी कुछ चल रहा होता है, पृथ्वी के अंदर भी कुछ चल रहा है। भाई रोटी फूलती है तो अंदर से ही जो उसकी भाप होती है वो क्या हो जाती है, अंदर जो आटे के अंदर पानी होता है वही रोटी को क्या करता है, फुला देता है गप्प से, ठीक है। तो अंदर से फूलता है, बाहर से थोड़ा ना कोई आके करता हो, या तुम्हारा कभी रोटी वोटी ना फूली हो तो फूक मार मार के फुला दो, बोलो देखो मम्मी मैंने कितनी अच्छी रोटी बनाई है, गप्प से फूल गई है। तो क्या होता है, अंदर की जो भाप होती है वही रोटी को फुला देती है। तो जो अंदर से हलचल हो रही है that is known as endogenetic force, internal forces है, इसको बोलते हैं इंडोजेनिक फोर्सेस, अंतर्जात बल। क्लियर है? तो अंतर्जात बल। दूसरा बहिर्जात बल, जो बाहर से जो है चेंजेस होते हैं उसको हम लोग बोलते हैं बहिर्जात बल। क्या बोलते हैं इसको? बहिर्जात यानी एक्सो। एक्सो का मतलब होता है बाहर, इंडो का मतलब होता है अंदर। ये वर्ड का भी मतलब समझो, इंडो मतलब अंदर और एक्सो मतलब बाहर। ये वर्ड हमें बार-बार हमें आगे भी देखने को मिलेंगे। तो भैया यहां पर हमारा होता है इंटरनल फोर्सेस यानी आंतरिक बल, ये उसके मूवमेंट के लिए जिम्मेदार है। और दूसरा होता है एक्सोजेनेटिक यानी बाह्य बल। अब चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं इंडोजेनेटिक फोर्सेस क्या होती है। इंडो मूवमेंट जो होती है अंतर्जात बल, जरा मजे से समझना। तो जैसे वो पिक्चर में गाना सुना, धीरे धीरे से मेरी जिंदगी में आना, कह रहा है जल्दी आने की जरूरत नहीं है, हीरो गाना गा के कह रहा है कि धीरे धीरे से मेरी जिंदगी में आना। तो जो इंडोजेनेटिक फोर्सेस होते हैं उसमें भी कई कैटेगरी होती है। एक स्लो मूवमेंट होता है, जैसे इस समय भी कहीं आपकी जो ये हमारी पृथ्वी है जहां पे हम क्लास ले रहे हैं, हम इस प्लेट पे चल रहे हैं, आगे चलकर हम डिस्कस करेंगे, हम मूवमेंट कर रहे हैं लेकिन हमें मूवमेंट के बारे में पता नहीं, इतना स्लो मूवमेंट हो रहा है हमें पता ही नहीं चल रहा है। अभी जो हमारी प्लेट है इंडियन प्लेट, वो जो हिमालय प्लेट के साथ टक्कर खा रही है, अंदर उसको धंसा रही है, लेकिन इतना धीरे ये प्रोसेस हो रहा है हमें पता नहीं चल रहा है। तो ये बिल्कुल आशिकी फिल्म के वो गाने की तरह कि धीरे धीरे से मेरी जिंदगी में आना, हीरो कह रहा है कि नहीं ज्यादा ज्यादा जो है जल्दी आने की जरूरत नहीं है, थाम ना पाएंगे। तो पहला जो इंडोजेनेटिक मूवमेंट होता है, इंडोजेनेटिक मूवमेंट के भी कई पार्ट होते हैं। पहला होता है स्लो मूवमेंट, यानी कि पृथ्वी इतना, उसकी परपटी इतना स्लोली मूवमेंट करती है कि आपको पता ही नहीं चलता। जैसे अभी हम जिस, हम भारत में जहां रह रहे हैं ये प्लेट मूव कर रही है लेकिन आपको बिल्कुल नहीं पता। आज से 7.2 करोड़ साल पहले इस भारतीय प्लेट ने चलना शुरू किया था, ये गोंडवाना लैंड से अलग हुआ था <coughs> और इसने चलना शुरू किया था। 7.2 करोड़ सालों से हम जर्नी कर रहे हैं।
और जाकर यूरेशिया की प्लेट से टकराया था। 7.2 करोड़ ईयर से हम मूवमेंट कर रहे हैं और इतना स्लोली मूवमेंट कर रहे हैं कि हमें नहीं पता चल रहा है। It's very much like, याद रखना, धीरे धीरे से मेरी जिंदगी में आना, तो फिर यह होता है this is known as slow movement, इसको मंद संचलन कहते हैं, राइट, मंद संचलन। तो मंद संचलन के भी कई भाग होते हैं, इसीलिए मैंने कहा था बहुत टिपिकल टॉपिक और उसको उतने ही मजे से पढ़ना है। तो मंद संचलन यानी जो स्लो मूवमेंट होता है वो भी कई तरह का होता है। एक इसको हम लोग बोलते हैं जो मंद संचलन होता है यानी स्लो मूवमेंट, ये डायस्ट्रॉफिक फोर्सेस होता है, पटल विरूपण। ठीक है, क्या होता है पटल विरूपण? जैसे किसी को प्यार व्यार हो जाता है तो पढ़ने में मन नहीं लगता, मन उचट जाता है उसका। तो विरूपण का मतलब होता है डायस्ट्रॉफिक फोर्सेस, इसमें कुछ बदल जाएगा, कुछ विरूपित हो जाएगा, कुछ उसका जो चेहरा टेढ़ा मेढ़ा टाइप का हो जाएगा, लेकिन स्लोली स्लोली होगा, स्लोली स्लोली होगा। जैसे किसी को किसी से थोड़ा बहुत अभी पता चला upsc से बड़ा प्यार है, फिर किसी और से भी प्यार हुआ, तो धीरे धीरे वो प्यार खींचने लगता है, upsc से दूरी हो जाती, किताबों से बेवफाई शुरू हो जाती है। तो ये बिल्कुल डायस्ट्रॉफिक फोर्सेस की, यानी पटल का मतलब होता है कि जो ऊपर का हिस्सा है, और विरूपण का मतलब होता है इसमें डिफॉर्मेशन हो रहा है, वो प्लेनर नहीं रह गया, इसमें कुछ डिफॉर्मेशन ऊपर नीचे होता चला जा रहा है। अब ये कहता है कि ये भी दो तरह का होता है, जो पटल विरूपण होता है ये भी दो तरह का होता है। एक ऊर्ध्वाधर, ठीक है, जैसे कोई प्यार में पड़ गया, अब प्यार उसको बड़ा अच्छा मिल गया, अब उसने क्या किया कि उसको ऊपर और कि चलो तुम्हें और अच्छा पढ़ना है, जल्दी IAS बनना है, तो उसको क्या हो रहा है ऊपर जो है वो ढकेल रहा है, तो ये ऊर्ध्वाधर हो गया। या कई बार प्यार गड़बड़ मिल जाता है, सीधे खींच के नीचे ले आता है, वो भी बड़ा दिक्कत हो जाएगा। तो एक होता है वर्टिकल यानी ऊर्ध्वाधर, और एक होता है हॉरिजॉन्टल यानी कि क्षैतिज संचलन। दो तरह के मूवमेंट होते हैं, एक वर्टिकल मूवमेंट और दूसरा हॉरिजॉन्टल मूवमेंट, राइट। तो भैया अब जो है वो वर्टिकल मूवमेंट की बात आ रही है, तो वर्टिकल मूवमेंट क्या होता है? अब वर्टिकल मूवमेंट्स के भी पार्ट होते हैं। वर्टिकल मूवमेंट को ये क्वेश्चन आया हुआ है, इसको हम लोग कॉन्टिनेंटल बिल्डिंग प्रोसेस या इपीरोजेनिक प्रोसेस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Epeirogenic process, it is known as epeirogenic या महादेशजनक बल कहा जाता है। इसको क्या बोला जाता है? महादेशजनक बल, this is known as epeirogenic और कॉन्टिनेंटल बिल्डिंग प्रोसेस जो वर्टिकल होता है। तो जो हमारे कॉन्टिनेंट्स बने हैं, एशिया, अफ्रीका, ठीक है, यूरोप, अमेरिका, ये इसी प्रोसेस के थ्रू बने हैं। शुरुआत में ये नहीं थे, धीरे धीरे ये अपनी जगह पर आते चले गए। इसको हम लोग महादेश जनक बल कहते हैं। लिखते जाओ इसको, मजा आएगा। इतना बड़ा चैप्टर इसको समेटा है मैंने। अब ये क्या होता है, ये भी दो तरह के होते हैं। आइदर कॉन्टिनेंट्स ऊपर की तरफ, ये लैंड जो होती है ऊपर की तरफ जाती है या लैंड धंस जाती है कई बार। तो कई बार क्या होता है, जैसे भारत में अगर आपने देखा होगा, भारत में पेट्रोलियम जहां निकाला जाता है, आपको पता है कि वो जो हमारा बॉम्बे हाई है, जहां भारत का इकलौती जगह जहां से हमें पेट्रोलियम सबसे ज्यादा मिलता है प्राचीन समय से ही, पहले से ही, तो वो बेसिकली हमारा कौन सा हिस्सा है, वो बॉम्बे हाई है। ये बेसिकली क्या है, हमारा लैंड का धंसा हुआ हिस्सा है, भारत के किनारे का एक धंसा हुआ हिस्सा है।
तो या तो मूवमेंट ऊपर की तरफ होता है, यानी लैंड ऊपर की तरफ समुद्रों से निकलकर बाहर आ गया। जो आज हमारा रेगिस्तानी इलाका है, जो हमारा राजस्थान है, वो कभी समुद्रों के नीचे था और आज क्या है, वो समुद्र के ऊपर आ चुका है। तो एक हो गया ऊपरीमुखी यानी अपवर्ड मूवमेंट और दूसरा हो गया डाउनवर्ड मूवमेंट यानी धंस जाता है। तो these are the vertical movements, ये ऊर्ध्वाधर गतियां कहलाती हैं। और इससे क्या बनता है, इससे हमारे कॉन्टिनेंट्स बनते हैं, इससे हमारा जो है वो ऊर्ध्वाधर शक्तियां तैयार होती हैं। क्लियर है, मजा आया यहां पे? तो जो धीरे धीरे मूवमेंट होता है, जो हमारा इंटरनल मूवमेंट भी हो रहा है यानी पृथ्वी के अंदर से मूवमेंट हो रहा है, वो भी दो तरह का हो गया, यानी अंतर्जात बल दो प्रकार के हो गए। एक स्लो मूवमेंट हो गया, स्लो मूवमेंट में जिसको हम लोग डायस्ट्रॉफिक फोर्सेस यानी पटल विरूपण भी कहते हैं, ये दो प्रकार का हो गया, एक वर्टिकल दूसरा हॉरिजॉन्टल। वर्टिकल में भी हमने क्या देखा, दो तरह का है, एक अपवर्ड या तो ऊपर की तरफ जा रहा है या डाउनवर्ड हो रहा है। ठीक है, जब क्लास खत्म होगी तब देखना कि कितने पॉइंट्स की ये चार्ट कितना बड़ा हो गया है। इसी तरह दूसरा होता है हॉरिजॉन्टल मूवमेंट, ये हो गया हॉरिजॉन्टल, जब ये क्षैतिज रूप से चल रहा है तो स्लोली स्लोली जो है वो पृथ्वी अंदर से ही मूवमेंट कर रही होती है, तो इसको हम लोग हॉरिजॉन्टल मूवमेंट या क्षैतिज संचलन कहते हैं। अब ये जो क्षैतिज संचलन होता है ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। बेसिकली इसको हम लोग ओरोजेनिक, क्वेश्चन आया हुआ है, या माउंटेन बिल्डिंग प्रोसेस कहते हैं। क्या बोलते हैं? पर्वत निर्माणकारी बल। तो जो पर्वत बनते हैं ये इसी हिसाब से बनते हैं। जैसे ये हो गया हॉरिजॉन्टल, तो क्या होगा अगर आज आप एक पेपर लो और पेपर में ऐसे फोल्ड करने की कोशिश करो तो तुम्हें क्या दिखाई पड़ेगा, ऐसे दिखाई पड़ता है कि नहीं दिखता है ये? तो अगर किसी पेपर को दबाओगे तो ये हॉरिजॉन्टल मूवमेंट, मेरा हाथ एक दूसरे की तरफ आ रहा है तो ये क्या हो गया, हॉरिजॉन्टल मूवमेंट हो गया। तो ये हॉरिजॉन्टल मूवमेंट हो गया। पेपर आया ना आपके पास, देखो ये ये गया और ये कन्वर्ट हुआ, तो ये जो आप दिखाई पड़ रहा है, ये उठा हुआ हिस्सा, ये पर्वत है कि नहीं है? This is known as mountain. Mountain पर्वत क्या होता है? माउंटेन यानी कि जो अपने आसपास से उठा हुआ हिस्सा हो, जिसके पास हो एक एपेक्स हो, शीर्ष हो, तो ये पर्वत बन गया। तो जो ये क्षैतिज मूवमेंट होता है इससे क्या बनता है, ओरोजेनिक। इसको हम लोग ओरोजेनिक प्रोसेस या माउंटेन बिल्डिंग प्रोसेस कहते हैं। इसको पर्वत निर्माणकारी बल कहते हैं, पर्वत निर्माण वाली बल कहते हैं। ठीक है, समझ लो। अभी दोबारा लिखने का भी मौका दूंगा, घबराना नहीं है। अभी देखना ये बहुत बड़ा चार्ट है एक्चुअली, बहुत अच्छे अच्छे इसको घबराते हैं, लेकिन बोला ये भी दो तरह का होता है। अभी बेचैनी देखो कितनी बढ़ती जा रही है। चैप्टर बहुत गंभीर है, इसको लोग बहुत बोरिंग चैप्टर मानते हैं, लेकिन देखते हैं बोरिंग है कि नहीं। तो पहला कहता है दबाव बल और दूसरा कहता है तनाव बल। बोला पर्वत भी जो आपका हॉरिजॉन्टल है वो दो तरह से होता है। तो पहला बोलता है फोर्स ऑफ कंप्रेशन यानी दबाव बल। तो ये क्या हो रहा है, दबाव का मतलब होता है मेरे दोनों हाथ एक दूसरे की तरफ आए, मैं कंप्रेस कर रहा हूं किसी चीज को। तो अब मैं पेपर को क्या कर रहा हूं, मैं कंप्रेस कर रहा हूं। देखो मेरा हाथ कैसे जा रहा है, ऐसे जा रहा है, एक दूसरे की तरफ जा रहा है। तो ये कंप्रेस बल क्या हो रहा है, तो बीच का हिस्सा उठ गया, तो ये क्या होता है, इसको फोल्ड माउंटेन या इसको ओरोजेनिक प्रोसेस बोलते हैं। तो मेरे पृथ्वी अंदर से घूम रही है, पृथ्वी के अंदर कुछ हलचल हो रही है, प्लेटें जो है मूवमेंट कर रही हैं, प्लेट मूवमेंट हो रही है, तो क्या हो रहा है, ये देखो ये पर्वत निर्माण शुरू हो गया। This is known as orogenic process. तो ये पर्वत बन गया।
एक दूसरा बोलता है कि ये तो हो गया कंप्रेशन यानी दबाव, हमने एक दूसरे की तरफ हाथ को दबाया तो दबाने की प्रक्रिया ऐसे होती ना, तो हमने दबाने का काम किया। एक होता है खिंचाव, ये क्या हो रहा है, ये देखो हाथ एक दूसरे से दूर लेके जा रहे हैं। बोला इससे भी पर्वत बनता है, एक हिस्सा खिसक कर नीचे आ जाता है, तो पर्वत का मतलब एक हिस्सा ऊपर उठा हुआ है। तो यहां पर क्या होता है, दूसरा जो सेगमेंट होता है, ये हॉरिजॉन्टल का मतलब क्या हुआ, हमने एक दूसरे की तरफ दबाया तो ये कंप्रेशन फोर्सेस हो गया, एक दूसरे से खींचा तो भी हमारा कंप्रेशन फोर्सेस हो गया। अब जैसे फॉर एग्जांपल कंप्रेशन को समझो, जैसे दो चीजें हैं, मान लो ये हमारा दो खंड है, अब ये क्या हुआ, ऐसे एक दूसरे के ऊपर चढ़ा हुआ है, तो मैंने इसको खींचा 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 और ये ऊपर चला गया और ये नीचे आ गया। तो ऊपर उठे हुए हिस्से को हम लोग क्या बोलेंगे, हम इसको ऊपर उठे वाले हिस्से को इसके कंपैरिजन में एक ब्लॉक माउंटेन या पर्वत के रूप में हम जानेंगे। क्लियर हुआ? तो फोर्स बाय कंप्रेशन यानी इसको दबाव, यानी कि कंप्रेशन की वजह से, तो इसको दबाव बल बोलते हैं। This is known as compression forces. इससे क्या बनता है, अभी हमारा क्या बना, ये क्या था, ये फोल्ड हो गया, तो इसको क्या बोलेंगे, फोल्डेड माउंटेन्स, इसको वलित पर्वत बोलेंगे। वलन है ये, वलन का मतलब ऐसे ऐसे जो है ये हमारे वलन हो गए। It is known as folded mountains. क्या बनता है दुनिया, जैसे हिमालय क्या है, हिमालय एक फोल्डेड माउंटेन्स है। तो हिमालय कैसे बना होगा, हिमालय हॉरिजेंटल कंप्रेशनल फोर्सेस से बना होगा। तो हिमालय क्या है, हिमालय एक एग्जांपल लिख लो, हिमालय एक वलित पर्वत है, हिमालय एक फोल्डेड माउंटेन है। तो this is your folded mountain, वलित पर्वत है। तो ये क्या हुआ, दबाया तो वलन पड़े। अपने कमरे में करके देखो कि अगर एक पेपर लो और उसको ऐसे कंप्रेस करो, एक दूसरे की तरफ हाथ लेकर आओ, तो तुम देखोगे ये क्या होगा, एक वलन पड़ जाएगा, ये पर्वत हमें तुम्हें यहां से उठा हुआ दिखाई पड़ेगा। तो ये हो गया वलित पर्वत, क्लियर है। तो ये फोल्डेड माउंटेन हो गया। तो हिमालय क्या है, एक फोल्डेड माउंटेन है। तो हिमालय कैसे बना होगा, हिमालय कैसे बना होगा, एग्जाम में पूछा गया है। हिमालय हॉरिजेंटल कंप्रेशनल फोर्सेस से मिलकर बना हुआ है, यानी क्षैतिज दबाव बल के माध्यम से बना है। जवाब दे लोगे, कोई दिक्कत तो नहीं इसमें?